क्लास टेंथ की फिजिक्स में आपने रिफ्रैक्शन पढ़ लिया हुआ है अभी तक, ठीक है। तो आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं, that is Human Eye, ठीक है। अगर आप ऐसा कहो तो the human eye is one of the most valuable and sensitive sense organs, ठीक है। तो ये किस तरह से वर्क करता है वो सारी चीज़ें सीखेंगे, है ना। Human आइज़ में क्या-क्या है, कौन-कौन से पार्ट होते हैं, किस तरह का लेंस होता है, है ना, किस तरह से एडजस्टमेंट क्रिएट करते हैं, जनरेट करते हैं, है ना, Power accommodation क्या होता है, फार पॉइंट क्या है, नियर पॉइंट क्या है, है ना, different different points right from the cornea to the retina, है ना, वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। प्यूपिल क्या है, ठीक है। तो अगर आप देखोगे बिल्कुल it has a lens in its structure and वही सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, है ना, बिल्कुल जस्ट लाइक द कैमरा, है ना। कैमरे में जितनी चीज़ें होती हैं, इनफैक्ट आप ऐसा कह सकते हो कि कैमरे से बहुत ऊपर है ना, शायद यहीं से सोच के वो कैमरे का कुछ वो कॉन्सेप्ट आया हो, ठीक है। तो इसको देखते हैं कि इसमें फिर फाइनली जब इमेज फॉर्मेशन हो जाता है, then उसके बाद वो कैसे इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट होता है, है ना, then finally वो सेंस करते हैं हम उसको, ठीक है। तो अलग-अलग पॉइंट्स आप उसको ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, सारे पॉइंट मैं डिटेल में समझाऊंगा आपको, ठीक है। और कुछ लिखा भी दूंगा ताकि आपको समझ आए, कुछ अगर उसके बाद भी डाउट्स रहते हैं तो आप हमें ज़रूर लिखिएगा। तो देखिए इसको हम यहाँ से पॉइंट स्टार्ट करना शुरू करते हैं ना, कि भाई क्या-क्या कैसे चीज़ें आती हैं इसमें, ठीक है। देखिए तो जैसे कि हमने बताया कि भाई जो Human Eye है वो बिल्कुल लाइक अ कैमरा कह सकते हैं कि the human eye is like a camera, ठीक है। तो और कौन सा मतलब इसमें क्या होगा, लेंस सिस्टम है बेसिकली ये, है ना। And the lens system of an eye forms an image on a light sensitive screen called retina, वो ये है, ठीक है। ये वाला जो पार्ट है ये सबसे इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट तो सभी पार्ट है, बट this called retina, ठीक है। इसको आप कह सकते हैं रेटिना, ठीक है। ये लाइट सेंसिटिव स्क्रीन है, ठीक है। It is the light sensitive screen, यहाँ पे इमेज फॉर्म होता है, ठीक है। यहाँ तक समझ आ रहा है। ये फाइनल मैंने पॉइंट बताया कि भाई ये this retina ये क्या है, लाइट सेंसिटिव स्क्रीन है, और जो lens system of our eye है वो यहाँ पे इमेज फॉर्म करता है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम लोग आई की बात करें तो ये लाइट यूज़ करके इमेज फॉर्म करता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट कि लाइट एंटर कहाँ से करेगा, तो लाइट यहाँ से एंटर करता है, यहाँ, ठीक है। तो जो सबसे पहले, ठीक है, जो रेज ऑफ लाइट को जो मिलेगा that is cornea, ठीक है। ये कॉर्निया है, it is cornea, ठीक है। Cornea is a thin membrane, It is a thin membrane जहाँ से लाइट एंटर करता है, ठीक है। आप कह सकते हैं कि जो outer most part of the, uh, cornea है, ठीक है, वहीं पे मोस्ट ऑफ द रिफ्रैक्शन दिखता है। जो आउटर मोस्ट पार्ट होगा यहीं पे ज़्यादातर रिफ्रैक्शन दिख जाएँगे हमें, ठीक है। अब लाइट एंटर किया, एंटर करने के बाद यहाँ तक समझ आ रहा है। अब इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट दिख रहा है that is iris. ये देखिए, पहले वो सारे पॉइंट समझ जाएँ क्या क्या कंपोनेंट्स हैं, then हम लोग उसको समझेंगे कि भी क्या है। This is iris, ठीक है, ये डार्क होता है, ये डार्क करके ये, ये पार्ट आयरिस है, ठीक है, यहाँ तक समझ आ रहा है। और आयरिस के बाद ये जो दिख रहा है it is pupil, this is pupil. देखना, समझते जाना, ये क्या हो गया, प्यूपिल हो गया, लिख सकते। अब इसके बाद देखो यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये एक्वस है, ये एक्वस पार्ट है, इसको लिख सकते एक्वस ह्यूमर, ठीक है। It is crystalline lens, इसको कह सकते हैं आप क्रिस्टलाइन लेंस, ये वाला पार्ट, ठीक है, जिसको आप आई लेंस भी कह सकते हैं, है ना, ठीक है, यहाँ तक समझ आ रहा है। और ये दो जो चीज़ है यहाँ से देखना, ये, ये इसको कह सकते हैं आप सिलियरी मसल्स, सिलियरी मसल्स, ठीक है। अब देखिए ये जो आयरिस है इसका क्या रोल है, ठीक है। ये प्यूपिल हो गया, ये जो पार्ट है ये पार्ट प्यूपिल है, ठीक है, देखना this part is pupil and ये क्या है, आयरिस है, लिख सकते हैं जो यहाँ से दिख रहा है ये। तो अब देखो ये क्या करता है, अमाउंट ऑफ लाइट को कंट्रोल करता है, है ना। The pupil regulates and control the amount of light, ठीक है। अब वो किस तरह से करता है कि अब मान लो कि सपोज ब्राइट लाइट है, ठीक है, बहुत हाई इंटेंसिटी के लाइट है, इसको आप इस तरह से समझ सकते, देखना समझना कि भाई लाइक ये, इसको मैं थोड़ा मैग्नीफाई करके दिखा रहा हूँ, है ना। एक्चुअली ये देखो टू डी में ये डायग्राम दिखा हुआ, अगर सामने से देखें ये सर्कुलर पार्ट है, यहाँ से देखें हम लोग तो, ठीक है, ये देखो सर्कुलर पार्ट हो गया, ठीक है ना। तो ये बाहर से ये जो हमने दिखा आयरिस, ये एक्चुअली ये इस तरह से होगा, ये, ये आयरिस हो गया, लिख सकते हैं ना। तो अब अगर मान लो कि भाई बहुत हाई इंटेंसिटी की लाइट है, तो हाई इंटेंसिटी की, इंटेंसिटी की लाइट है, जब वो यहाँ पे आता है, ठीक है, तो क्या होगा, कम, अगर उसको कम चाहिए, ठीक है ना, यहाँ तक समझना, अगर हाई इंटेंसिटी की लाइट आ रही है, है ना, तो क्या करेगा ये साइज कम कर लेगा। किस तरह से कम करेगा, तो उसको छोटा कर लेगा ऐसा, ऐसा छोटा कर लिया, ठीक है। अगर हाई इंटेंसिटी, तो देखो यहाँ से क्या हो गया, ये बीच में जो रिफ्लेक्ट हो रहा है that is प्यूपिल, ये जो हो रहा है ये क्या है, प्यूपिल है, लिख सकते हैं ना, देखना ये, ये पार्ट क्या है, ये प्यूपिल हो गया, ठीक है ना। अब देखिए अगर इंटेंसिटी लाइट की बहुत ज़्यादा है तो वो क्या करेगा, आयरिस छोटा हो जाएगा यहाँ से, तो प्यूपिल का वो जो एरिया जो एक्सपोज हो रहा है वो छोटा हो गया। अगर एट the same time अगर डिम लाइट है, ठीक है, कि अगर लाइट का जो इंटेंसिटी है वो अगर मान लो कम है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ये अपने एरिया को बढ़ा लेगा, साइज बढ़ा लेगा, ठीक है। तो मतलब यहाँ से किस तरह से लाइट कंट्रोल होता है, अमाउंट ऑफ लाइट, वो समझ आ गया, लिख सकते हैं ना। तो ये कैसे लिखा समझ आ गया। ये जो प्यूपिल है ये बिल्कुल ब्लैक दिखता है, ठीक है, नॉर्मल केसेस में, मैं ग्रीन आइज की बात नहीं कर रहा, है ना। तो ये क्या हो गया, ये बिल्कुल ब्लैक दिखता है। ब्लैक दिखने का सीधा रीज़न एक, किसी भी लाइट के किसी भी पार्ट को रिफ्लेक्ट नहीं करता है, रिफ्लेक्ट नहीं करता है, इसलिए वो क्या होता है, ब्लैक दिखता है। तो यहाँ तक समझ आ गया कैसे लिखा हमने, ठीक है। तो देखो ये जो आयरिस है, आयरिस और प्यूपिल, यहाँ पे कॉम्बिनेशन जो है ये लाइट के अमाउंट को कंट्रोल कर सकता है। किस तरह से कंट्रोल करता है यहाँ तक समझ आया, वो अपने, अ, साइज़ को चेंज करके, ठीक है ना, साइज़ चेंज करके अगर हाई इंटेंसिटी है तो वो क्या करेगा, साइज़ छोटा कर लेगा, ठीक है। अगर डिम लाइट है तो साइज़ थोड़ा बड़ा कर लेगा। यहाँ तक समझ आ रहा है। अब देखो ये जो आई लेंस है, ये जो आई लेंस है ये अब क्या करेगा, ये इमेज फॉर्म करता है, ठीक है। और ये कैसा इमेज फॉर्म करता है, ये जो क्रिस्टलाइन लेंस है, this is eye lens, eye lens image form करेगा कहाँ पे, एट the retina. और ये जो इमेज फॉर्म करेगा वो किस तरह का होगा, इन्वर्टेड, इन्वर्टेड एंड रियल। देखना इन्वर्टेड एंड रियल। फिर से अगर कॉन्सेप्ट समझते जाएँ, लाइट एंटर किया कहाँ से, through the out cornea, light enter करता है, यहाँ से रिफ्रैक्शन हुआ, रिफ्रैक्शन के बाद फिर देखो ये प्यूपिल के थ्रू एंटर किया, यहाँ पे आई लेंस तक पहुँचा। आई लेंस देखो मैक्सिमम रिफ्रैक्शन यहाँ पे आउटर मोस्ट सरफेस पे हो चुका है। ये जो क्रिस्टलाइन जो लेंस है ये क्या करता है, एडजस्ट करता है, म-, इस तरह से थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट के बाद इस तरह से फोकस को एडजस्ट करेगा कि जो इमेज है वो यहाँ पे बन जाए। कहाँ पे, रेटिना पे। रेटिना एक स्क्रीन जैसा है, मैंने बताया स्क्रीन जैसा है, जैसे कैमरे में स्क्रीन होता है बिल्कुल वैसा ये स्क्रीन है, ठीक है। तो ये बेसिकली एडजस्टमेंट का काम करता है, फोकस को एडजस्ट करेगा। अभी हम लोग, अ, accommodation, Power of accommodation में इसको सीखेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक समझ आया। अब इसके बाद देखो जैसे यहाँ पे इमेज बन गया एक बार, ठीक है, तो इमेज जैसे बना तो अब ये क्या है, लाइट सेंसिटिव स्क्रीन है, यहाँ पे बहुत सारे सेल्स होते हैं, ठीक है, जो यहाँ पे सेल्स होते हैं बहुत सारे सेल्स होंगे, है ना, और वो क्या होते हैं, उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। वो क्या करेगा, उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा। यहाँ तक समझ आ रहा है। अब ये जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल में ये जो इमेज बना था वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट हुआ और वो थ्रू the नर्व, ठीक है, वो through the optic nerve, optic nerve, ठीक है, ये सेल्स जो होंगे जो इस तरह के कुछ होते हैं, है ना, यहाँ तक समझ आ रहा है, वो through the optic nerve brain तक पहुँचता है। यहाँ तक समझ आ रहा है। फिर वहाँ पे ब्रेन पे वहाँ पे क्या होगा, वो डिकोड होगी चीज़ें, जो सिग्नल है, ठीक है, वो ऑप्टिक नर्व के थ्रू जो वहाँ तक पहुँचा, वहाँ पे ब्रेन उसको इंटरप्रेट करेगा उस सिग्नल को, then finally उसको प्रोसेस करके वो फाइनल वो इन्फॉर्मेशन दे देगा ताकि हम उस ऑब्जेक्ट को परसीव कर पाएँ, ठीक है। तो देखो अब हम लोग Power of accommodation पे आते हैं, है ना, इसको लिख लेते हैं। देखिएगा Power of accommodation क्या होता है, the ability, the ability of the eye, the ability of the eye lens, वही जो क्रिस्टलाइन लेंस लिखा था हमने, है ना, to adjust, to adjust its focal length, its focal length is called, is called accommodation, ठीक है, is called accommodation. इसमें ज़्यादा कुछ नहीं समझ आया होगा। अभी अब देखते हैं कि अगर फिर से अगर आप देखोगे कि भाई अगर इसकी बात करो तो ये क्या था, देखना ध्यान से समझना, ये तुम्हारा आई लेंस था, लिख सकते हैं ना, ये आई लेंस था और यहाँ से लाइट एंटर कर रहा था, ठीक है, मोस्ट ऑफ द रिफ्लेक्शन यहाँ पे हुआ था और फिर फाइनली इसके बाद तो ये देखो सिलियरी मसल्स थे, अगर यहाँ से देखें तो ये दो सिलियरी मसल्स थे, ठीक है ना, ये, ये इधर और इधर ये सिलियरी मसल्स के बीच में ये आई लेंस हो गया। तो eye lens basically focal length adjust करता है according to the position of the object, मतलब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के अकॉर्डिंग ये फोकल लेंथ को एडजस्ट करता है। वो कैसे एडजस्ट करता है वो कॉन्सेप्ट पहले समझते हैं, फिर ये अपने आप ये डेफिनेशन समझ आएगा आपको, ठीक है। तो यहाँ तक समझ आ रहा है सब कुछ। तो देखिए ये कैसे लिखा हमने, क्यों लिखा, ये समझ आएगा आपको यहाँ से, देखिएगा। तो देखो सिलियरी मसल्स क्या है, वो आपके फोकल लेंथ को, ये सपोज आई लेंस, अगर ये सपोज करिए हमने ये आई लेंस है, है ना, तो हमने यहाँ पे दिखाया था आपको कि भाई दोनों साइड से क्या था, ये, ये सिलियरी मसल्स थे, देखिएगा ये सिलियरी मसल्स के बीच में था, ठीक है। तो जब ये सिलियरी मसल्स रिलैक्स्ड पोजीशन पे, ठीक है, तो जब ये रिलैक्स पोजीशन पे तो क्या हो जाएगा, ये थिन दिखेगा आपको। ये जो आई लेंस है ये क्या होगा, डायग्राम आप साथ साथ चाहें तो बनाते जाएँ, है ना। तो देखिए ये क्या होगा, ये कौन सा पोजीशन है अभी लिख लेते हैं हम लोग, रिलैक्स्ड मसल्स, कौन सा मसल्स? वही सिलियरी मसल्स जो लिखा था हमने, सिलियरी मसल्स, ठीक है। तो जब ये रिलैक्स्ड है तो उस टाइम पे ये जो लेंस है आपका, ठीक है, ये थिन है, ठीक है। तो थिन लेंस है, यहाँ पे क्या होगा, इसका फोकल लेंथ इस पोजीशन पे, अगर रिलैक्स्ड पोजीशन पे बात करें तो फोकल लेंथ हाई है, ठीक है, लिख सकते हैं ना। तो रिलैक्स पोजीशन में क्या हो गया, लेंस थिन हुआ, जो लेंस है it becomes thin, ठीक है। कॉरस्पॉन्डिंगली जो इसका फोकल लेंथ है वो क्या हो गया, इंक्रीज हो गया, ठीक है। तो जब ये रिलैक्स पोजीशन पे मसल्स है, कौन सा सिलियरी मसल्स, तो ये जो लेंस था ये थिन था बेसिकली, तो ये थिन था तो फोकल लेंथ हाई था। तो फोकल लेंथ हाई होने का मतलब क्या हो गया कि भाई हम लोग दूर वाले ऑब्जेक्ट को देख सकते हैं, ठीक है, जो बहुत दूर ऑब्जेक्ट है वो देखा जा सकता है, ठीक है, ऐसा लिख सकते हैं, यहाँ तक समझ आ रहा है। अब क्या होगा, अगर इसको पास वाले को देखना है, ठीक है, तो पास वाले को देखना है तो मसल्स क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा, लिख सकते हैं ना, मसल्स क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा। तो देखो मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होने का मतलब यहाँ से समझना, देखना, ये देखिए ये पोजीशन, ये पिंक से मैं बाद के पोजीशन को मसल्स को दिखा रहा हूँ, ठीक है, देखना ये अगर ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ ऐसा, देखना ये बाद की पोजीशन है, तो अगर मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हुआ तो ये क्या होगा, लेंस छोटा होगा, थिक हो जाएगा ऐसा, देखो, ठीक है। तो ये जो पोजीशन मैंने बनाई ये वाली, ये देखना, ये कब, जब मसल्स कॉन्ट्रैक्टेड है, ठीक है। तो मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट होता है उस मोमेंट पे क्या होता है, जो लेंस होता है देखिएगा ये थिक हो जाता है, लेंस क्या हो जाएगा, थिक हो जाएगा। तो एज अ रिजल्ट जो फोकल लेंथ है, जो फोकल लेंथ है वो क्या हो जाएगा, it decreases, ठीक है। तो फोकल लेंथ डिक्रीज होने का मतलब क्या हो गया, अब पास के ऑब्जेक्ट को देख पाएँगे हम, ठीक है ना। अब क्या हो गया, पास के ऑब्जेक्ट को, ये ऐसा, ठीक है, यहाँ तक समझ आ रहा है। तो देखो फिर से मैं एक और बताने की कोशिश कर रहा हूँ, देखिएगा, the ability of eye lens to adjust its focal length is called accommodation, ठीक है। तो accommodation का मतलब यहाँ पे क्या हुआ, देखा कि भाई अगर जब ये रिलैक्स पोजीशन पे है मसल्स, ये देखो ये रिलैक्स पोजीशन वाला था, तो जो लेंस था आई लेंस वो थिन था, थिन आई लेंस मतलब high focal length, focal length ज़्यादा होगा, फोकल लेंथ ज़्यादा होगा तो दूर की चीज़ें देख पाएँगे हम लोग, ठीक है।
अब अगर नज़दीक की चीज़ों को देखना, अगर ऑब्जेक्ट बहुत क्लोज आ गया तो फोकल लेंथ कम करने की ज़रूरत है। तो ये एडजस्ट करने के लिए क्या होता है, जो मसल्स है सिलियरी मसल्स, ये कॉन्ट्रैक्ट हो गया ऐसा। तो ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ तो क्या हो गया, ये देखो लेंस थिक हो गया, कर्वेचर इंक्रीज हुआ और लेंस क्या हो गया, थिक हो गया। तो थिक होने का मतलब क्या हो जाता है, फोकल लेंथ डिक्रीज हो जाना, ठीक है। कर्वेचर बढ़ गया, फोकल लेंथ क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। अब ये नज़दीक की चीज़ देख पाता है, ठीक है ना। तो ये किस तरह से अकोमोडेट करता है ये समझ आया, यहाँ तक कोई दिक्कत है इसमें, लिख सकते हैं ना। तो अब इसमें देखो कि भाई ऐसा नहीं कि एकदम से नज़दीक भी देख पाएँगे, ठीक है ना, कि भाई एक लिमिट तक ये तो अपने आप को ये मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करके फोकल लेंथ को नज़दीक लेके आ पाएगा, भाई एक सर्टन लिमिट तक ही आ पाएगा ये, ठीक है। और जो मिनिमम लिमिट होगा जिसके अंदर हम लोग देख नहीं सकते, उसके बाद ये अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट करके वो फोकल लेंथ डिक्रीज नहीं कर पाएगा। तो वो एक पॉइंट, पॉइंट हो जाता है जिसको हम लोग लिख लेंगे, है ना। तो मेरे ख्याल से यहाँ तक समझ आ गया आपको, गुड। तो देखो accommodation था क्या वो समझ आ गया, किस तरह से उसमें देखो accommodation में किसका रोल होता है, सिलियरी मसल्स का रोल होता है, ठीक है। सिलियरी मसल्स क्या करता है, आई लेंस के फोकल लेंथ को according to position of object change करता है, ठीक है ना। यहाँ तक समझ आ गया। अब इसमें लिखते हैं हम लोग कि भाई देखा the minimum distance, मैंने जैसा बताया ना कि एक लिमिट तक ही वो कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है और उसके लिमिट तक ही वो क्या करेगा, आ, उसके फोकल लेंथ को डिक्रीज कर पाएगा, है ना। तो देखो यहाँ से एक फॉर्मूला लिख लीजिए, एक डेफिनेशन कह सकते हैं, the minimum distance, the minimum distance at which, at which objects can be seen, can be seen most distinctly without, without strain is called, is called the, is called the least distance, the least distance of distinct, distinct vision, ठीक है। It is also called the near point of the eye, it is also called the near point of the eye. लिख सकते हैं, यहाँ तक समझ आ रहा है? तो देखो ये क्या हो गया, ये क्यों कैसा लिखा था समझ आया? देखो ये मसल था, बीच में लेंस, तो मिनिमम जितना कॉन्ट्रैक्ट होकर के ये थिक करेगा और फोकल लेंथ को कम कर पाएगा, उससे कम करना नॉर्मल तरीके से मुश्किल है अगर विदाउट स्ट्रेन। देखो एक बार कि भाई, और अगर नज़दीक को देखने की कोई, आप एक बार इसको करके देख सकते हैं, ऑब्जर्व करिएगा कि भाई बहुत क्लोज लाने की कोशिश करेगा, बहुत आई के नज़दीक रख के पढ़ने की कोशिश करेगा, तो एक लिमिट के बाद हम नहीं पढ़ पाएंगे और बहुत स्ट्रेन भी फील करेंगे हम लोग, ठीक है। तो यहाँ तक समझ आ गया। तो अब देखो इसके लिए एक लिमिट होता है जो यंग एडल्ट के लिए, जो नॉर्मल विजन के लिए लिखते हैं, near point is 25 centimetre, near point is 25 centimetre, ठीक है। तो जैसा ये लिखा आपने, ये समझ आ गया। एग्जैक्टली यही चीज़ उल्टा भी लिख सकते हैं हम लोग, जैसे नियर पॉइंट की बात कर ली तो वैसे ही एक फार पॉइंट होगा भाई, फार पॉइंट हो तो वहाँ पे क्या लिख सकते हैं, जो मिनिमम डिस्टेंस आपने सिर्फ लिखा है वहाँ पे क्या लिख दोगे, द फार्देस्ट डिस्टेंस लिख सकते हैं ना। The farthest point up to which the eye can see objects clearly is called the far point. यहाँ तक समझ आ रहा है, लिख सकते हैं ना। तो क्लोज वाले पॉइंट के लिए क्या था समझ आ गया। अब दूर वाले पॉइंट के लिए उसको क्या लिखते हैं हम लोग, फार पॉइंट, ठीक है। फार पॉइंट पे एक इंपॉर्टेंट जो सीधा की पॉइंट जो लिख सकते हैं, the farthest point up to which, the farthest point up to which the eye can see, the eye can see objects, see objects clearly, clearly is called the far point, ठीक है। और ये नॉर्मल आई के लिए लिखते हैं इन्फिनिटी, लिख सकते हैं इन्फिनिटी, ठीक है। वो हेल्दी वो जो लिखते हैं हम लोग यंग एडल्ट की बात करें अगर नॉर्मल विजन के लिए, then, uh, near point is 25 centimetre and the far point is infinity. यहाँ तक समझ आ रहा है। अब वही जो क्रिस्टलाइन लेंस जो है, है ना, क्रिस्टलाइन लेंस जिसके बात की, जो आई लेंस की बात कर, की थी हमने, एक एज होने के बाद वही क्या हो जाता है, मिल्की हो जाता है, थोड़ा क्लाउडी टाइप का होता है, है ना, मिल्की क्लाउडी हो जाता है, और उसी को कह-, कहते हैं हम लोग, वो वहाँ से क्या होगा, दिखना थोड़ा कम हो जाए। तो जो नेक्स्ट लेक्चर हम लोग हमारा आ रहा है, है ना, तो उसमें फिर हम लोग यूज, अ, उस चीज़ को डिस्कस करेंगे, ठीक है। देन डिफेक्ट्स ऑफ विजन पढ़ेंगे, है ना। तो डिफेक्ट्स ऑफ विजन कैसे आता है, क्यों है, और उसको किस तरह से करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये समझ आया होगा, आप एक बार बुक देखिएगा, है ना, आप एक बार पढ़ेंगे तो समझ आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें देखिए जो थोड़ा बहुत फिजिक्स था मैंने बताने की कोशिश की है, शायद समझ आया होगा, लेकिन जो, अ, जो डिफेक्ट्स ऑफ विजन है वो कंप्लीट फिजिक्स है, वहाँ पे आपको हर एक पॉइंट समझ आएगा, ठीक है। तो चलिए वापस मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जो defects of vision and, uh, correction होगा उसमें, ठीक है।